नमस्ते दोस्तों, welcome back my channel latest news. तो latest news में आप सभी का स्वागत है। तो फाइनली गाइस जितने भी छात्रों ने UP scholarship 2022-23 के लिए फॉर्म को अप्लाई कर लिया है, तो फाइनली उन सभी छात्रों के लिए आज की डेट में scholarship आने को लेकर गाइस एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। तो प्लीज़ गाइस आप वीडियो को स्किप करके मत देखना। तो फाइनली गाइस सबसे पहले आपको बता दें कि आपका जो scholarship का डेट था, आने का डेट था, उसको फाइनली एक्सटेंड कर दिया गया है और आपका जो scholarship डेट है उसको गाइस बढ़ा दिया गया है। तो आप स्क्रीन पे यहाँ पे साफ साफ देख पाएंगे कि कक्षा नौ से दस के छात्रों के खाते में जाए दस जनवरी से जाएगी छात्रवृत्ति। तो गाइस आपका जो छात्रवृत्ति है अब दस जनवरी से आने वाली है, पहले आपका अट्ठाईस दिसंबर था। तो गाइस आपको इसी आर्टिकल में करेक्शन के रिगार्डिंग में कुछ अपडेट दिया गया है, तो प्लीज़ आप वीडियो को स्किप मत करना। यहाँ पे गाइस ये आर्टिकल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड गाइस अभी यूट्यूब पे आपको किसी ने ऐसी चीज़ें बताई नहीं होगी जो मैं आपको बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ आप इसके लिए भी स्किप करके मत देखना। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि पूर्व दसम कक्षा नौ व दस के छात्र छात्राओं के छात्राओं को अब नए वर्ष दो हज़ार तेईस की छात्रवृत्ति दस जनवरी से मिलने लगेगी। एंड गाइस यहाँ पे आपको ये भी बताया जा रहा है कि शिक्षा शिक्षा सत्र दो हज़ार बाईस तेईस सॉरी दो हज़ार बाईस तेईस की पूर्व दसम छात्रवृत्ति का सत्यापन कार्य पूरा न होने के कारण समय सारणी में परिवर्तन किया गया है। तो मतलब कि गाइस आपका जो मतलब कि इस टाइम पहले आपको क्या बोला गया था कि आपको जो छात्रवृत्ति है वो अट्ठाईस दिसंबर से आएगी, बट यहाँ पे गाइस अभी करेक्शन भी बच्चे नहीं कर पाए हैं, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी बहुत ही कम है, इसीलिए आपका जो डेट है उसको फाइनली एक्सटेंड करके अब दस जनवरी कर दिया गया है। और गाइस आप यहाँ पे देख पाओगे, यहाँ पे बताया भी जा रहा है कि नए समय सारणी के अनुसार अब जिला छात्रवृत्ति स्वीकृति समिति तीस दिसंबर तक संदेहास्पद और शुद्ध डाटा के संबंध में निर्णय ले लेगी। एंड जिला स्तरीय अधिकारियों को पाँच जनवरी दो हज़ार तेईस तक अपने डिजिटल सिग्नेचर से डाटा लॉक करना होगा। इसके बाद कोषागार कोषागार से ई पेमेंट के तहत पीएफएमएस के जरिए दस जनवरी से पात्र छात्र छात्राओं के आधार लिंक बैंक खातों में छात्रवृत्ति आने लगेगी। एंड गाइस यहाँ पे है कि जबकि अभी तक छात्रवृत्ति भेजे जाने की तारीख पंद्रह दिसंबर निर्धारित थी, तो मतलब गाइस कि आपका जो पंद्रह दिसंबर था फाइनली अब इसको एक्सटेंड करके दस जनवरी कर दिया गया है। तो ऐसे में गाइस यहाँ पे आपको जो भी चीज़ें बताई जा रही है इसको आपको केयर करना। यहाँ पे गाइस मतलब कि आप देख पाएंगे कि नए समय नए समय सारणी के अनुसार अब जिला छात्रवृत्ति स्वीकृति समिति समिति तीस दिसंबर तक संदेहास्पद और शुद्ध डाटा के संबंध में निर्णय ले लेगी। मतलब गाइस कि जितने भी छात्रों को करेक्शन करना है, अगर वो करेक्शन कर लेंगे, करेक्शन करने के बाद जिनका सही पाया जाएगा उनके लिए निर्णय लिया जाएगा, उनकी छात्रवृत्ति उनके खाते में दस जनवरी से भेजी जाएगी। तो गाइस यहाँ पे आपके आपके लिए बिगेस्ट अपॉर्चुनिटी है। अब बेसिकली हम बात कर लेते हैं कि आखिर में किस टाइप के स्टेट्स वालों को करेक्शन करना है। गाइस देखिए करेक्शन करना बहुत बड़ी बात है, अगर करेक्शन आप नहीं करोगे तो आपकी छात्रवृत्ति नहीं आएगी। और बहुत से ऐसे भी बच्चे हैं जिनको करेक्शन नहीं करना लेकिन वो परेशान है। एग्जाम्पल के लिए गाइस आपको ये स्टेटस दिख रहा होगा स्क्रीन पे, यहाँ पे गाइस क्या आपका करंट स्टेटस है, pending at district scholarship committee, मतलब इनका पेंडिंग है। एंड गाइस यहाँ पे इनका वजह क्या है पेंडिंग का, इनको लग रहा है कि इनको करेक्शन करना है, बट इनको करेक्शन नहीं करना है। यहाँ पे आप देख पाएंगे UID is disable for DBT. तो गाइस आपका डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर के लिए आपका जो भी है, मतलब कि आपका बैंक अकाउंट है उसको डिसेबल कर दिया गया है। आप उसको इनेबल करा देंगे तो आपका ये स्टेटस है ये वेरीफाई हो जाएगा और आपको करेक्शन करना नहीं है। अगर आपका ऐसा शो का शो कर रहा है, पेंडिंग शो कर रहा है और यहाँ पे आपका इशू है, कोई प्रॉब्लम्स है, तो आपका जो है करेक्शन करने की आपको आवश्यकता नहीं है। आपको बस अपने बैंक में जाकर सही कराना होगा, उसे इनेबल कराना होगा। एंड गाइस यहाँ पे देखिए अब क्या है, यहाँ पे है pending, pending at district scholarship committee यहाँ पे है। एंड यहाँ पे अकाउंट वेरिफिकेशन स्टेटस जो इनका है यह है रिस्पॉन्स पेंडिंग बाय पीएफएस, मतलब कि इनका मतलब कि रिस्पॉन्सिबल है पीएफएस की तरफ से, फाइनली इनका पेंडिंग है। तो पेंडिंग किस रीजन से है अभी इनको पता तो है नहीं, तो ऐसे में गाइस इनको करेक्शन करना होगा। अगर आपका ऐसा पेंडिंग शो कर रहा है तो आपको करेक्शन करना होगा। अगर आपका डिसेबल फॉर डीबीटी होगा या फिर यूआईडी होगा तो वहाँ पर आपको करेक्शन नहीं करने की आवश्यकता है। अब भाई यहाँ पे क्या है, बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनका वेरीफाई है, recommended by district scholarship committee है। तो फाइनली गाइस आपकी जो छात्रवृत्ति है वो आपकी 28 दिसंबर से पहले आ सकती है, क्योंकि गाइस आपको मैं बता दें कि छात्रवृत्ति बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनकी मतलब कि छात्रवृत्ति आ रही है। तो ऐसे में गाइस आप सब थोड़ा वेट कर लेना, आपकी छात्रवृत्ति आपके खाते में आ जाएगी। तो गाइस यहाँ पे अब देखिए, अब देखिए यहाँ पे सस्पेक्ट का इशू है, सस्पेक्ट अकाउंट नंबर का है, तो इनको भी करेक्शन करने की आवश्यकता है। करेक्शन करने के बाद इनका सही हो जाएगा। तो गाइस मैंने अब बेसिकली सभी स्टेटस ले लिए, अगर मैंने कोई स्टेटस नहीं लिए हुए हैं तो प्लीज़ आप कमेंट करके अपना स्टेटस नाम बोल देना कि सर मेरा स्टेटस ऐसा शो कर रहा है, हमें क्या करने की आवश्यकता है, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। एंड गाइस आपको अगर अपना पैसा चेक करना हो या फिर अपना स्टेटस चेक करना हो तो आप सब कहाँ से कर पाएंगे, इसके लिए गाइस आप गूगल पे सर्च कर लेना boards exam dot com. Guys please आप वीडियो को स्किप मत करना, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप जैसे आप बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम की ऑफिशियल साइट पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे गाइस आपके सामने इस प्रकार से इंटर पेजेस आएंगे, आपको नीचे आ जाना होगा। जैसे ही आप नीचे गाइस आते हो तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे देखने को मिलेगा UP scholarship status 2022-23। यहाँ पे आपको सिंपल में क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे गाइस आपके सामने इस प्रकार से पेजेस आएंगे, आपको नीचे आना होगा। जैसे गाइस आप नीचे यहाँ पे आते हो तो यहाँ पे सारी लिंक्स यहाँ पे अवेलेबल है, यहाँ से आप सब क्लिक करके अपने स्टेटस को चेक कर सकते हैं, फ्रेश रिन्यूअल जो भी कैटेगरी है आप सब, और गाइस अपने पैसे को भी चेक कर सकते हैं, यहीं से आप करेक्शन भी कर पाएंगे। तो गाइस आपको कहीं पे जाने की आवश्यकता नहीं है, उस गूगल पे सर्च कर लेना बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम, यहाँ से आकर सब कुछ अपना चेक कर लेना। यहाँ पे आप देख पाओगे, यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा check status UP scholarship status और पीएफएमएस, तो यहाँ से अपने पैसे को ट्रैक कर सकते हैं और गाइस यहाँ से आप करेक्शन भी कर सकते हैं। तो वहाँ से आप अपने आगे चेक, अपना स्टेटस आकर चेक कर लेना, चेक कर लेना क्योंकि बच्चों के लगातार स्टेटस वेरीफाई हो रहे हैं, रिजेक्ट हो रहे हैं, तो आप यहाँ पे आकर वहाँ से चेक कर लेना। और चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। गाइस आप हो सके तो इनके टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना ताकि आपको कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग आए तो सबसे पहले आपको मिल सके। तो बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में।